बार आए हैं, सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेंगे, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देंगे और शेयर ज़रूर कर देंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। और how's the josh everyone? I hope it is extremely high. चलिए वोकैबुलरी के साथ स्टार्ट करेंगे। पहला शब्द है कैटास्ट्रॉफिकली। अब इसके अंदर देखो एक रूट वर्ड है। पहले मुझे बताओ सभी को विजिबल ऑडिबल हूँ ना? यस। तो पहला शब्द क्या है? कैटा। रूट वर्ड क्या है इसमें? कैटा और कैला। कैटा और कैला दोनों शब्दों का मीनिंग क्या होता है? तबाही। क्या तबाही है? डिजास्टर। कोई नेचुरल डिजास्टर आ गया, कोई नेचुरल आपदा आ गई। तो इसी से ये वर्ड बना है कैटाट्रॉ कैटाट्रॉफ कैटास्ट्रॉफिकली। अब देखो यहाँ पे ध्यान से देखो शब्द को, ये एडजेक्टिव है कैटास्ट्रॉफिकल, इसमें एल वाई लग गया, एडजेक्टिव के साथ एल वाई लगता है तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या बन जाता है? पार्ट ऑफ स्पीच आपका एडवर्ब बन जाता है। तो in a way that involves और कॉजेज सडन ग्रेट डैमेज और सफरिंग, एक ऐसा तरीका जिससे क्या हो, बहुत ही ज़्यादा सफरिंग हो, बहुत ही ज़्यादा डैमेज हो, बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुंचे। डिजास्ट्रसली, रुइनसली, डेवास्टेटिंगली। एंटोनिम्स, फ़ायदा हो आपको, बेनिफिशियली, फेवरेबली, पॉजिटिवली आपको फ़ायदा हो। एक और वर्ड इसमें ऐड कर सकते हैं, कॉन्ड्यूसिवली। इसका मीनिंग भी क्या होता है कि आपके फेवर में हो, आपको फ़ायदा हो। अगर एक्शन नहीं लिया गया तो जो एयर क्वालिटी है सिटी में वो ख़राब हो जाएगी और बहुत ही तबाही मचा देगी, वो इतनी गंदी तरीके से ख़राब होगी। कब? विंटर के दौरान। अच्छा, जैसे कैटास्ट्रॉफिक होता है ना, ऐसे ही एक और वर्ड होता है जिसको हम बोलते हैं कैटाक्लाइजमिक। क्या होता है शब्द? बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, डबल स्टार मार्क करके लिखिएगा, कैटाक्लाइजमिक। इस शब्द का मीनिंग भी क्या होता है? वही सेम होता है कि कोई चीज़ कैटाक्लाइजमिक है या कैटास्ट्रॉफिक है, इसका मतलब वो क्या करती है? कॉजिंग डिजास्टर, तबाही मचा देती है। अगले शब्द पे आते हैं, the next word is punitive. Last में आई वी ई लग रहा है, part of speech is adjective. Punitive को आप कैसे याद कर सकते हो? प्यून वर्ड आ रहा है, पनिश वर्ड में भी प्यून वर्ड आता है, तो कोई चीज जो पनिशमेंट देने के लिए दी गई हो, कोई चीज जो पनिशमेंट देने के लिए दी गई हो, उसको आप क्या बोलते हैं? उसको आप बोलते हैं प्यूनिटिव। इन्फ्लिक्टिंग और इंटेंडेड एज पनिशमेंट, पनिशमेंट की तरह उस चीज को दिया गया हो। डिसिप्लिनरी हो कि अगर आप इस चीज़ को नहीं करोगे तो आपको पनिशमेंट दिया जाएगा, डिसिप्लिन को क्रिएट करने के लिए दी गई है, करेक्ट करने के लिए दी गई है, ठीक करने के लिए दी गई है, पीनलाइज करने के लिए कि अगर आप ये नहीं करोगे तो आपको पनिशमेंट दिया जाएगा। एंटोनिम्स क्या होगा? रिवॉर्डिंग, आपको रिवॉर्ड देने के लिए, बेनिफिशियल है, सपोर्टिव है। तो अथॉरिटीज़ ने प्यूनिटिव मेजर्स को इंट्रोड्यूस किया। प्यूनिटिव मेजर्स मीन्स कि अगर ये काम नहीं करोगे तो पनिशमेंट मिलेगा, जिससे कि पॉल्यूशन जो है कम हो जाए, जो स्टबल बर्निंग की वजह से होता है। स्टबल बर्निंग सभी को पता है क्या होता है। स्टबल बर्निंग में जो फार्मर्स होते हैं या जो लोग होते हैं वो क्या करते हैं, लास्ट का जो पार्ट बचता है उनकी फील्ड्स में उसको जला देते हैं, जिससे कि दोबारा नई क्रॉप्स उसमें उगा सकें। तो स्टबल बर्निंग से बहुत ज़्यादा पोल्यूशन होता है। अब यहाँ पे दो वर्ड्स आए, एक वर्ड होता है रिवॉर्ड और एक होता है अवार्ड। कोई मुझे डिफरेंस बता सकता है रिवॉर्ड और अवार्ड में क्या डिफरेंस होता है? आपने कुछ अच्छा काम किया तो आपको अवार्ड दिया गया सरकार के द्वारा। तो अवार्ड किस चीज़ के लिए दिया जाता है? आपने कोई अच्छा काम किया है अपने लिए या सोसाइटी के लिए, उसके लिए सरकार आपको अवार्ड देती है। तो किसी भी फील्ड में आपने कोई अच्छा काम किया। रिवॉर्ड क्या होता है? आप ये हो, ये कोई दूसरा इंसान है, आपने ए ने बी के लिए अच्छा काम किया तो बी ने खुश होके ए को रिवॉर्ड दिया। तो रिवॉर्ड वो इंसान देता है जिसके लिए आपने अच्छा काम किया है, जबकि अवार्ड जो है इन जनरल दिया जाता है कि इन जनरल आप कुछ अच्छा काम कर रहे हो। तो तो अगर मैं आपसे पूछूं, आपने अपने मैनेजर का एक्सेल शीट में जो डेटा था उसको सॉर्ट कर दिया, उसको अरेंज कर दिया, तो मैनेजर आपको क्या देगा? उसका अवार्ड देगा या रिवॉर्ड देगा? मैनेजर आपको रिवॉर्ड देगा। तो रिवॉर्ड इन रिटर्न दिया जाता है for the work that you do for that person, जबकि अवार्ड आपको इन जनरल दिया जाता है जो आप ह्यूमैनिटी के लिए या किसी के लिए भी कुछ अच्छा कर रहे हो। क्लियर सभी को? चलो आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है एग्जासरबेट। एग्जामिनर का फेवरेट वर्ड है, डबल स्टार मार्क कीजिए, बहुत बार एग्जाम में आता है। एग्जासरबेट मीन्स दर्द को और बढ़ा देना। कोई चीज आपको दर्द दे रही थी उसको और बढ़ा दिया मीन्स एग्जासरबेट कर दिया। एक्शन की बात कर रहे हैं, पार्ट ऑफ स्पीच वर्ब हो गया, तो प्रॉब्लम को, खराब सिचुएशन को, नेगेटिव फीलिंग को और खराब कर देना, वर्सन कर देना, एग्रवेट कर देना, इंटेंसिफाई कर देना और खराब कर देना। एंटोनिम्स क्या हो गए? एलिविएट करना, इम्प्रूव करना, मिटिगेट करना मीन्स सुकून देना। जल्दी से मुझे इसके कुछ सिनोनिम्स और बता दो मिटिगेट के। पैसिफाई करना, एसुएज करना, एमेलियोरेट करना, मॉलिफाई करना, इन सारे शब्दों का मीनिंग क्या होता है? प्लेकेट करना मीन्स सुकून देना, अच्छा फील करवाना। कुछ इडियम्स देख लेते हैं एग्जासरबेट की। Add salt in a wound, add की जगह अप्लाई भी लिख सकते हैं। Add fuel to fire, fan the flames, add insult to injury.
Turn the knife. इन सारे इडियम्स का मीनिंग क्या होता है? जले पर नमक छिड़कना, दर्दों को और बढ़ा देना। अगले वर्ड पे आते हैं ग्रैन्युलर। ये ग्रैन्युलर वर्ड किससे बना है? ये शब्द बना है आपका ग्रैन्यूल्स से। ग्रैन्यूल्स क्या होते हैं? छोटे छोटे से जो दाने होते हैं किसी भी चीज़ के, उसको क्या बोलते हैं? ग्रैन्यूल्स। तो ग्रैन्यूल्स इस छोटे छोटे दाने, उसी का एडजेक्टिव फॉर्म है ग्रैन्युलर। मतलब आप किसी चीज़ को बहुत छोटे छोटे लेवल पर देख रहे हो, आप उस चीज़ को बहुत डिटेल में जाके देख रहे हो, मैग्नीफाइंग ग्लास लगा के देख रहे हो। इसका मतलब आपकी जो स्टडी है वो कैसी है? ग्रैन्युलर है। मीन्स बहुत ही ज़्यादा बारीकी से किसी चीज़ को देखना। तो characterized by a high level of detail और प्रिसिशन। प्रिसिशन मीन्स एक्यूरेसी के साथ, बहुत ही बारीकी से। Detailed, precise means accurate, specific. Antonym general देख रहे हो, वेग का मीनिंग क्या होता है? अनक्लियर वे में देख रहे हो, बारीकी से नहीं देख रहे। ब्रॉड मीन्स ओवरऑल वे में देख रहे हो। तो जो लेबर सर्वे हुआ उसने बहुत ही ग्रेन्युलर, ग्रेन्युलर मीन्स बहुत ही डिटेल्ड डेटा दिया किसके ऊपर? एम्प्लॉयमेंट के ट्रेंड्स के ऊपर कि कितना गाँव में और शहरों में एम्प्लॉयमेंट हो रहा है और कैसे कैसे हो रहा है, उसका बहुत ही गहराई वाला डेटा दिया लेबर सर्वे ने। नेक्स्ट वर्ड इज परसिस्ट. कोई चीज़ परसिस्ट कर रही है, बनी हुई है, लगातार कंटिन्यू कर रही है। एक्शन की बात कर रहे हैं, वर्ब हो गया। मैं आपको हमेशा परफेक्शन बैच में बोलती हूँ परसिस्टेंस इज वेरी इंपॉर्टेंट. अगर सिलेक्शन चाहिए तो परसिस्टेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी परसिस्ट का ये नाउन फॉर्म होता है। परसिस्टेंस क्या होता है? परसिस्टेंस होता है कि जिस चीज़ को करो उसको रोज़ करो, लगातार करो। दस दिन में एक दिन परफेक्शन कर लिया, एक दिन एडिटोरियल कर लिया, उससे सिलेक्शन नहीं होगा। एडिटोरियल और परफेक्शन आपको कैसे करना पड़ेगा? अगर सिलेक्शन चाहिए तो परसिस्टेंटली करना पड़ेगा। You will have to persist. आपके अंदर क्वालिटी होनी चाहिए परसिस्टेंस की। मीनिंग समझ आया परसिस्ट का? तो कोई चीज़ जो लगातार हो रही है, प्रोलॉन्ग्ड लंबे टाइम तक चल रही है। एंड्योर, एंड्योर का वैसे मीनिंग होता है किसी चीज़ को झेलना, किसी चीज़ को टॉलरेट करना। एक एंड्योर का दूसरा मीनिंग क्या होता है कि वो चीज़ लंबी चल रही है, कंटिन्यू करिए। परसिवियर, परसिवियर भी इसका सिनोनिम होता है, परसिवियरेंस। क्या मतलब? कि आपको उस काम को लगातार करना पड़ेगा, बिना रुके करना पड़ेगा। एंटोनिम्स, डिसकंटिन्यू कर दिया, छोड़ दिया, सीज मीन्स रोक दिया, स्टॉप कर दिया। तो जो चिंताएँ थी क्वालिटी जॉब्स की कमी को लेके वो लगातार बनी रहेंगी, चाहे कितनी भी ग्रोथ क्यों ना हो जाए।
रेम्यूनरेटिव, आपसे किसी ने आके पूछा कि आपका रेम्यूनरेशन कितना है, आपने किसी जॉब के लिए अप्लाई किया, वहाँ पे पूछा what will be the remuneration, कितना रेम्यूनरेशन होगा, मतलब कितना पैसा मिलेगा उस जॉब को करने का। तो रेम्यूनरेशन इज नाउन और remunerative is adjective form of it, last में आई वी। तो कोई चीज़ जो आपको पैसा दे उस चीज़ को क्या बोलते हैं, रेम्यूनरेटिव। फाइनेंशियली रिवॉर्डिंग हो, अच्छा खासा पैसा दे, फाइनेंशियली रिवॉर्डिंग। ल्यूक्रेटिव पर डबल स्टार मार्क करना बहुत बार एग्जाम्स में आ चुका है। ल्यूक्रेटिव मीन्स बेनिफिशियल, इंपॉर्टेंट हो आपके लिए, आपको अच्छा खासा अमाउंट अर्न करके दे, प्रॉफिटेबल हो, ल्यूक्रेटिव हो, रिवॉर्डिंग हो। एंटोनिम्स क्या हो गया, प्रॉफिटेबल ही नहीं है, अनरिवॉर्डिंग है, अनबेनिफिशियल है, कोई फ़ायदेमंद ही नहीं है। तो चैलेंजेस किस चीज़ में है, चैलेंजेस हैं कि ऐसी रेम्यूनरेटिव एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट की जाएँ कि एम्प्लॉयमेंट दे और उसमें पैसा भी मिले हमारे यूथ को, तो उस चीज़ में चैलेंज है। समझ आ रहा है सभी को? कन्वीन को, इसमें एक रूट वर्ड है को, को का मीनिंग होता है टुगेदर, साथ में। तो कन्वीन का मीनिंग क्या हो गया, आप लोगों को साथ में बुला रहे हो, आ जाओ भाई मीटिंग कर, कर लो, कन्वीन करना। एक्शन की बात कर रहे हैं, part of speech is verb. To call people together for a meeting, एक मीटिंग के लिए आप लोगों को बुला रहे हो, गैदरिंग के लिए बुला रहे हो। असेंबल करना, summon, summon very important word, summon verb होता है, इसको ध्यान से समझना, बहुत बार एग्जाम्स में आपको क्वेश्चन मिलेगा। इसका मीनिंग होता है बुलाना। इसका सिंगुलर नाउन होता है समन्स, देखने में प्लूरल लग रहा है ना, नहीं, लेकिन ये सिंगुलर होता है। इसका मीनिंग क्या होता है, बुलावा। इसका प्लूरल होता है समन्सेस, प्लूरल क्या होता है इसका, समन्सेस। इसका मीनिंग क्या होता है, बुलावे। तो बहुत बार क्या होता है, आपके एरो डायरेक्शन में क्वेश्चन आता है, समन्स के आगे आर कर देते हैं, बच्चों को लगता है सही है, प्लूरल ही लग रहा है समन्स, नहीं, लेकिन सिंगुलर होता है। तो समन्स के साथ इज आएगा, हैज आएगा, समन्सेस के साथ आर आएगा, समन्सेस के साथ हैव आएगा। चलो एंटोनिम्स क्या हो गए, डिस्पर्स करना, अलग अलग कर देना, डिसमिस कर देना, एडजर्न कर देना, बंद कर देना, खत्म कर देना। The court is adjourned till the next date of hearing, court को स्थगित किया जाता है अगली डेट ऑफ हियरिंग तक, एडजर्न कर देना। A high level meeting was convened, एक हाई लेवल मीटिंग बुलाई गई to address the rising air pollution in Delhi. किस चीज़ के लिए, कि जो एयर पोल्यूशन जो बढ़ता जा रहा है उसमें उसको एड्रेस करने के लिए, उसका कोई सोल्यूशन निकालने के लिए।
अच्छा, एक और शब्द होता है, इसको भी लिख लेना, garner, G A R N E R, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, डबल स्टार मार्क करके लिखना। गार्नर वर्ड का मीनिंग भी क्या होता है, लोगों के लिए यूज़ नहीं करते गार्नर, गार्नर चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं, मीन्स इकट्ठा करना। तो अगर आप गार्नर कर रहे हो, इसका मतलब आप किसी चीज़ को कलेक्ट कर रहे हो। गार्नर सपोर्ट, सपोर्ट इकट्ठा कर रहे हो, गैदर कर रहे हो सपोर्ट, दैट इज गार्नर करना, G A R N E R. इसको डबल स्टार मार्क करके लिखिएगा वर्ड को। अगले वर्ड पे आते हैं रीइंफोर्स करना, किसी चीज़ को और स्ट्रॉन्ग बनाना। आपने किसी चीज़ को रीइंफोर्स किया मीन्स उसको और स्ट्रॉन्ग बनाया। एक्शन की बात कर रहे हैं, पार्ट ऑफ स्पीच आपका वर्ब हो गया। टू स्ट्रेंथन और सपोर्ट एन आइडिया, फीलिंग और ऑब्जेक्ट, किसी फीलिंग को, किसी आइडिया को और स्ट्रॉन्ग बनाना, स्ट्रेंथन करना, बोल्स्टर करना, फोर्टिफाई करना, ये वर्ड्स हम बहुत बार कर चुके हैं, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स होते हैं ये। Bolster, fortify, strengthen means strong बनाना। एंटोनिम्स, वीकन कर दिया, अंडरमाइन कर दिया, वैल्यू कम कर दी, लेसन कर दिया, कमज़ोर बना दिया। तो जो नया लेबर मार्केट डेटा है वो किस चीज़ को स्ट्रॉन्ग बना रहा है, रीइंफोर्स, मतलब वो कंसर्न्स जो प्रॉब्लम्स हैं उनको और स्ट्रांगली सामने रख रहा है। किस चीज़ को लेके प्रॉब्लम्स है कि अच्छा जॉब क्रिएशन नहीं हो रहा है इंडिया में। अच्छा, कुछ वर्ड्स और देख लो, बहुत बार आते हैं एग्जाम में। रोबस्ट, रोबस्ट वर्ड का मीनिंग क्या होता है, strong. Sturdy, sturdy is what, strong. Resilient, resilient word का मीनिंग क्या होता है, स्ट्रॉन्ग, ताकतवर। अगला वर्ड है मार्जिनली। मार्जिन्स क्या होते हैं, ये आपकी कॉपी है तो मार्जिन ऐसे इतने छोटे-छोटे से होते हैं साइड में, तो कोई चीज़ मार्जिन पे है इसका मतलब क्या है, बहुत हल्की फुल्की सी है। आ, लोगों को बोलते हैं कि वो लोग मार्जिन पे हैं, इसका मतलब उनके पास रिसोर्सेज नहीं है, उनको निग्लेक्ट किया जा रहा है, उनको इग्नोर किया जा रहा है। तो मार्जिन्स पे होना मतलब इग्नोर्ड होना, रिसोर्सेज ना होना, गरीब होना, और किसी चीज़, कोई चीज़ मार्जिनली है इसका मतलब बहुत हल्की फुल्की सी, ना के बराबर है। एडजेक्टिव के साथ एल वाई लग रहा है, पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया, एडवर्ब हो गया। तो slightly to a small extent और डिग्री, स्लाइटली, मिनिमली, इनसिग्निफिकेंटली मीन्स ना के बराबर। एंटोनिम्स बहुत ज़्यादा अमाउंट में, सब्सटैंशियली बहुत ज़्यादा, कंसिडरेबली बहुत ज़्यादा। तो जो नंबर ऑफ वर्कर्स हैं इनफॉर्मल कंपनीज में या फर्म्स में, ऑर्गेनाइजेशंस में, वो बहुत हल्के से ही कम हुए हैं पिछले साल। अच्छा, ये समझ में आ रहा था कि यहाँ पे हमने हैज़ क्यों लगाया? अभी हमने पूरा एक हफ्ता एरर डिटेक्शन करा, कल की क्लास में कम से कम हमने पचास पचपन एरर्स करे। <clears throat> अब तो ये कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर हो गए होंगे कि द नंबर ऑफ के साथ सिंगुलर वर्ब लगता है। तो हैज़ फॉलन फर्म्स का नहीं था, ये द नंबर का था, और द नंबर एक नंबर की बात कर रहे हैं, इसलिए सिंगुलर वर्ब लगा। आ नंबर ऑफ लिखा होता, a number of people are there in the class today, तो नाउन भी प्लूरल आता है और वर्ब भी प्लूरल आती है। जबकि द नंबर ऑफ के साथ नाउन तो प्लूरल आता है लेकिन वर्ब सिंगुलर आती है। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, बहुत बार एग्जाम्स में आपको देखने को मिलेगा। अगला वर्ड है स्टैग्नेंट। स्टैग्नेंट मीन्स रुक गया है कोई चीज़, कोई चीज़ थम गई है। स्टैग्नेंट पानी खराब हो जाता है, तो स्टैग्नेंट मीन्स जो रुका हुआ है, स्थिर है। लास्ट में ए एन टी लग रहा है, पार्ट ऑफ स्पीच एडजेक्टिव हो गया। तो कोई चीज़ जिसके अंदर कोई एक्टिविटी नहीं हो रही, कोई प्रोग्रेस नहीं हो रहा, इनएक्टिव है, स्टेशनरी है, अनचेंजिंग है, एक ही जगह रुक गया है। एंटोनिम्स डायनामिक है, मूव कर रहा है, एक्टिव है, प्रोग्रेसिव है, आगे बढ़ रहा है। तो जो शेयर है लेबर फोर्स का, जो कि मैन्युफैक्चरिंग में एम्प्लॉयड है, वो बहुत रुका हुआ है, मतलब वो चेंज ही नहीं हो रहा है पिछले कुछ सालों से। अच्छा, यहाँ पे वर्ड आया स्टेशनरी, तो दो शब्द होते हैं आपके, एक होता है स्टेशनरी और एक शब्द होता है stationery. N A R Y और एन ई आर वाई, ये क्वेश्चन भी बहुत बार आपके एग्जाम्स में आता है, इसको नोट डाउन कीजिएगा। स्टेशनरी का मीनिंग तो अभी अभी हमने पढ़ लिया, मतलब कोई चीज़ जो रुकी हुई है, कोई चीज़ जो स्टॉप्ड है, दैट इज़ व्हाट स्टेशनरी। अभी अभी पढ़ा, इनएक्टिव है, रुकी हुई है, तो ये पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया। स्टेशनरी ये शब्द आपका नाउन होता है, इसका मीनिंग क्या होता है, स्टेशनरी की दुकानें होती हैं, अगर आप लोगों ने देखा हो तो, मतलब जहाँ पे पेपर मिलता है, सिजर मिलती है, टेप मिलता है, अब ऑफिस के सामान मिलते हैं, डेस्क के सामान मिलते हैं, स्कूल के सामान मिलते हैं, उस दुकान को क्या बोलते हैं, स्टेशनरी की शॉप। अच्छा, क्वेश्चन ये भी आता है, क्या स्टेशनरीज जैसा कोई शब्द होता है? नहीं, स्टेशनरी अपने आप में एक अनकाउंटेबल नाउन होता है, तो स्टेशनरीज जैसा कोई भी शब्द नहीं होता है, इसका पार्ट ऑफ स्पीच ही नाउन होता है। कोई परेशानी? आ जाते हैं ईडियम्स पे। तो कोई चीज़, पहली चीज़ बैक बर्नर पे है। चार चूल्हे वाली गैस देखी है? चार स्टोव वाली गैस, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ। आजकल तो ऐसी आ गई है, पहले कैसी आती थी? पहले चार चूल्हे वाली गैस ऐसे होती थी। तो आपने एक सामान यहाँ रखा है जो आपको तुरंत के तुरंत खूब चलाना है। मम्मी खीर बना रही है तो उसको फ्रंट बर्नर पर रखेगी क्योंकि उसमें अटेंशन की ज़रूरत है, बार बार उसको चलाना पड़ेगा, नहीं तो वो खीर लग जाएगी। जो चीज़ जिसमें अटेंशन की ज़रूरत नहीं है, फॉर एग्जांपल राजमा उबल रहे हैं तो उस कुकर को उठा के पीछे रख देगी।
तो कोई चीज़ ऑन द बैक बर्नर है, इसका मतलब क्या है? तो उसको तुरंत अटेंशन की ज़रूरत नहीं है, बाद में देख लेंगे, अभी तो ज़रूरत नहीं है उसमें ध्यान देने की। तो on the back burner means something that requires least amount of attention, that doesn't require any immediate attention. चलो अगले पर आते हैं, in the same boat. I am in the same boat as you. जिस कश्ती पर सवार तुम हो उस कश्ती पर मैं भी हूँ, मतलब हम दोनों सेम ही सिचुएशन में हैं। मैं भी उसी बोट पे हूँ जिस बोट पे तुम हो, मतलब we are at the same situation, we are in the same situation. Get the ball rolling, हमारे पास बॉल है, इसको रोल तो करवाओ, काम शुरू तो करो। तो get the ball rolling means to make something begin, किसी चीज़ को इनिशिएट करना, किसी चीज़ को स्टार्ट करना, किसी काम को शुरू करवाना। एट द हेल्म, हेल्म का मीनिंग क्या होता है? लीडर। कोई इंसान अगर लीडर होता है तो जो लीडरशिप पोजीशन होती है जहाँ पे वो मैनेज कर रहा होता है उसको बोलते हैं हेल्म। तो कोई इंसान एट द हेल्म है मतलब उसके पास सारे की सारी लीडरशिप है, he is in charge, he is in command, he will lead now. अब वो इंसान क्या करेगा? लीड करेगा, सब कुछ वही मैनेज करेगा। पिग आउट, पिग्स बहुत खाते हैं, तो वहीं से ईडियम बना पिग आउट मीन्स बहुत खाना, हद से ज़्यादा खाना, ईट अ लॉट और टू मच। एक पिग का एक और ईडियम होता है, बहुत बार एग्जाम्स में आ चुका है, व्हेन पिग्स फ्लाई, जब पिग्स फ्लाई करते हैं। तो इस ईडियम का मतलब क्या होता है? पिग्स तो कभी फ्लाई नहीं करते, तो इन्होंने ईडियम बना दिया when pigs fly means something that is impossible, कोई चीज़ जो क्या है, impossible, when pigs fly. Clear सभी को? हाँ, ईट लाइक हॉर्सेस का मीनिंग भी होता है बहुत ज़्यादा खाना, राइट। ईट लाइक हॉर्सेस बहुत ज़्यादा खाना, हद से ज़्यादा खाना। और ईट लाइक अ बर्ड का मीनिंग क्या होता है? इसका उल्टा, बहुत थोड़ा सा खाना, चुगना चीज़ को, मीन्स बहुत ना के बराबर खाना, eat like a bird. Pie in the sky is also something that is impossible, right? Very good. कल ही, कल परसों ही पढ़ा है हमने, pie in the sky, sky में पाई हो सकता है? स्काई में कोई टॉफी मिल सकती है आपको? नहीं। तो पाई इन द स्काई भी मीनिंग क्या होता है? समथिंग दैट इज इम्पॉसिबल। एक और इडियम होता है समथिंग दैट इज इम्पॉसिबल के लिए, don't make castles in the air. थोड़ा सा डिफरेंट मीनिंग होता है बट बहुत रेलेवेंट है। Don't make castles in the air मतलब हवा में महल मत बनाओ, मतलब ऐसी बात करो जो प्रैक्टिकल हो, इम्पॉसिबल बातें मत करो, ऐसी बातें करो जो एक्चुअल में हो सकती हैं, रियलिटी में हो सकती हैं, प्रैक्टिकल हो। Don't talk impossible things, don't make castles in the air.